ओम शांति। अति मीठा अति प्यारा गोपी वल्लभ बाप अपनी गोपिकाओं को ज्ञान नेत्रहीन से ज्ञान नेत्रहीन अंधों की लाठी बना देते हैं और जिस ज्ञान को हम अपने जीवन में धारण कर अन्य आत्माओं को ज्ञान का प्रकाश देकर स्वयं भी सारे विश्व का मालिक बनते और अन्य आत्माओं को भी मुक्ति और जीवन मुक्ति दिलाने के योग्य बन जाते हैं। तो आइए रिवाइज करते हैं आज के 16 अगस्त 2023 के मधुर महावाक्यों को। इस दुनिया में मनुष्यों को कौन से ख्याल रहते हैं जो सतयुगी देवताओं को कभी नहीं आएंगे? हम कमाएंगे तो हमारे पुत्र पौत्रे खाएंगे। हमारा स्लोगन कौन सा है? सुख दो सुख लो, न दुख लो न दुख दो। शिव बाबा की महिमा Aaj ki Murli के अनुसार इस प्रकार है। ज्ञान सागर बहुत मीठा बहुत प्यारा, नॉलेजफुल पतित पावन, बेहद का बाप, पतियों का पति, जन्म मरण रहित, पारलौकिक साजन, इनकॉर्पोरियल गॉड फादर। संगम पर ऐसा क्या होता जो सतयुग में हम ऐसा पद पाते हैं? फेल होने से राम बनते, मोटी बुद्धि वाले प्रजा में चले जाते, आज्ञाकारी बनने से अच्छा मर्तबा पाते, फारकती देने से चंडाल का जन्म पाते, बाप का बनने से स्वर्ग का मालिक बनते, अच्छी रीति पढ़ाई पढ़ने से ऊंच पद पाते, अभी के पुरुषार्थ से 21 जन्म प्रारब्ध पाते, सर्विस में डिस्टर्ब करने से ऊंच पद नहीं पाते, अच्छी रीति न पढ़ने से पढ़े हुए के आगे भरी ढोते, पारलौकिक साजन को याद करने से स्वर्ग के मालिक बनते। बाबा के चंचल बच्चे क्या करते हैं? अवज्ञा, सर्विस में डिस्टर्ब, अंत में चले जाते। सतयुग में क्या क्या होता है? संगम युग में क्या क्या होता है? बाबा आते, हमें बहुत नशा चढ़ता, हमारे पास शंख रहता, कृष्णपुरी स्थापन होती, श्री कृष्ण की आत्मा राजयोग सीखती, ब्राह्मणों की रात पूरी होती, माताओं की मेजॉरिटी होती, हमारी तीसरी आंख खुलती, हमारी बुद्धि का ताला खुलता। मनुष्य किन बातों को नहीं जानते हैं? राधे कृष्ण कहाँ गए? ब्राह्मणों को अलंकार क्यों देते हैं? राम को क्षत्रिय की निशानी दी है। हम सारे जगत की पालना करते हैं। राधे कृष्ण की राजधानी के बारे में सतयुग के लिए वर्षा सब यहाँ पाते हैं।
बाबा ने कुछ बातों के लिए बताया, ऐसा नहीं है। विष्णु के अलंकार नहीं होते, जड़ चित्र कुछ नहीं कर सकते, सतयुग में कोई पतित होता नहीं, अभी राधे कृष्ण का राज्य नहीं है, देवताओं को तीसरा नेत्र नहीं होता, गंगा राजयोग नहीं सिखला सकती, राधे कृष्ण आपस में भाई बहन नहीं थे, लक्ष्मी नारायण के बाल चरित्र कुछ नहीं हैं, सतयुग में गोपिकाओं आदि की कोई बात नहीं, स्वर्ग में कोई पारलौकिक साजन को याद नहीं करते। जो पूरा नहीं पढ़ते वे क्या करते हैं? चंचलता। हम क्या बनते हैं? दूरादेशी, विशाल बुद्धि, मास्टर सुखदाता, स्वर्ग के मालिक, बेहद के बाप के बच्चे, ज्ञान नेत्रहीन अंधों की लाठी, अंतर्मुखता के रस के अनुभवी। हम कौन हैं? सीताएं, शक्तियां, सजनियां, स्वदर्शन चक्रधारी, ब्रह्मामुख वंशावली, गॉड फादरली स्टूडेंट, गोपी वल्लभ के गोप गोपियां। संगम युग पर हम ब्राह्मण क्या करते हैं? एक साजन को याद करते, अपना अपना पुरुषार्थ करते, परमात्मा से राजयोग सीखते, बेहद के बाप को जानकर उससे। संगम युग पर हम ब्राह्मण क्या करते हैं? एक साजन को याद करते, अपना अपना पुरुषार्थ करते, परमात्मा से राजयोग सीखते, बेहद के बाप को जानकर उनसे वर्षा पाते, ब्राह्मण कुल सहित सारे जगत की पालना करते, ऐसे कर्म करते जो 21 जन्म उसका फल मिलता। कोई दुख दे तो हमें क्या करना है? दुख नहीं लेना है, परिवर्तन कर सुख देना है, दूसरे को भी सुखी बनाना है। ये थी Aaj ki Murli की विशेष बातें। जिस प्रकार पालनहार बाप हम बच्चों की पालना करते हैं, उसी प्रकार हम बाप के बच्चों को भी एक दो की ज्ञान रत्नों से पालना करनी है। बाप समान नॉलेजफुल बनकर जिस ज्ञान की धारणा हमने की है, ज्ञान नेत्रहीन आत्माओं को स्वयं अंधों की लाठी बन उन्हें भी ज्ञान का तीसरा नेत्र प्रदान करना है। ओम शांति।